So hi friends, welcome to BiostudywithNikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले क्लास 11th के ऊपर। So Maharashtra state board new syllabus हम देख रहे हैं ऑफ क्लास 11th biology का, ओके, स्पेशली बायोलॉजी का। Okay, so chapter number first है जिसका नाम है living world. So class 11th का चैप्टर नंबर फर्स्ट जिसका नाम है living world. So living world के अंदर कौन कौन सी चीज़ आती है? जो जूलॉजिकल पार्क्स आ गए, उसके बाद यहाँ पर बॉटनिकल गार्डन आ गया, म्यूजियम आ गया, हर्बेरियम आएगा। सो ये सब जो कंसेप्ट है ये आज के स्टूडियो में क्लियर होने वाले हैं। और जो चैप्टर फर्स्ट है वो बहुत ईजी है और ये वीडियो देखने के बाद आपका जो है पूरा का पूरा चैप्टर अंडरस्टैंड आप करोगे और डेफिनेटली ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं chapter number first, living world. So chapter living world समझने के लिए आपको कुछ बेसिक जो है वो बातें आपको समझ में आनी चाहिए, अंडरस्टैंड होनी चाहिए, जो है मेटाबॉलिज्म। सो मेटाबॉलिज्म किसको बोलते हैं हम? Total biochemical reaction occurring inside the living organism, उसे हम बोलेंगे metabolism. So metabolism means sum of the total biochemical reaction. So हमारे बॉडी के अंदर जितनी भी बायोकेमिकल रिएक्शन होती है उसे हम बोलेंगे मेटाबॉलिज्म। उसके बाद होता है कैटाबॉलिज्म, मीन्स उसका जो टाइप है मेटाबॉलिज्म का catabolism and anabolism. So catabolism किसे बोलेंगे? Sum of the destructive chemical reaction occurring inside the living organism. So हमारे बॉडी के अंदर बायोकेमिकल रिएक्शन होती है वो, बट यहाँ पर कैटाबॉलिज्म में कौन सी आएंगी? डिस्ट्रक्टिव मीन्स ब्रेक डाउन करने वाली, मॉलिक्यूल को ब्रेक करने वाली रिएक्शन जो है वो कैटाबॉलिज्म के अंदर आएंगी। और एनाबॉलिज्म के अंदर कौन आएगा फिर? Constructive chemical reaction, constructive biochemical reaction. Okay, so metabolism के यहाँ पर दो टाइप हो गए, एक होगा कैटाबॉलिज्म और दूसरा होगा anabolism. So sum of the total biochemical reaction occurring in the inside organism, inside body of organism, but this is destructive chemical reaction. So इसमें कौन सी यहाँ पर होगी रिएक्शन? डिस्ट्रक्टिव। और एनाबॉलिज्म में कौन सी होगी? कंस्ट्रक्टिव, जो मॉलिक्यूल को कंस्ट्रक्ट करने का काम करेगी। सो एनाबॉलिज्म का एग्जांपल है फोटोसिंथेसिस, जिसमें क्या होता है ग्लूकोज को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, इसलिए वो एनाबॉलिज्म के अंदर आएंगी। और कैटाबॉलिज्म क्या होगा? इसमें आएगा रेस्पिरेशन, जिसमें क्या होगा कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड को सिंपल बनाया जाएगा और यहाँ पर उसको क्या किया जाएगा? ब्रेकिंग किया जाएगा, means destructive chemical reaction, biochemical reaction है, इसलिए ये कैटाबॉलिज्म के अंदर आएगी। सो ये हो गया बेसिक मेटाबॉलिज्म में कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म। सो ये आपको बहुत काम में आएगा, इसको आप सिंपली यहाँ पर लिख लो, मैंने जैसे डेफिनेशन बताई है वैसे आप इसको लिख लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो जो फर्स्ट कंसेप्ट है हमारा क्लास 11th का बायोलॉजी का, वो है हर्बेरियम। सो हर्बेरियम किसे बोलेंगे? So the word herbarium that is plural means एक वचनी, ओके, एक वचनी मीन्स अगर हम उसको सिंगल बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे उसको? हर्बेरिया। सो प्लूरल जो है मीन्स यहाँ पर कैसा होगा वो प्लूरल, मीन्स यहाँ पर मेनी होगा। ओके, सो एक है मतलब हर्बेरियम और एक से ज़्यादा है मतलब herbaria. Okay, so plural means अनेक वचनी। Okay, then was coined by Pitton de Tournefort. So Pitton de Tournefort जो साइंटिस्ट है उन्होंने क्या किया, हर्बेरियम कंसेप्ट को क्या किया, कॉइन किया इन द बुक एलिमेंट्स। सो कौन से बुक में, एलिमेंट्स, एलिमेंट्स में। Okay, and the art of herbarium was initiated by, so ये इसकी शुरुआत किसने की, तो इटालियन टैक्सोनॉमिस्ट, टैक्सोनॉमी की स्टडी करने वाला taxonomist Luca Ghini in 1490 to 1556। सो इस, इस जो टाइम टेबल है, मीन्स ये जो टाइम है इसके बीच में क्या किया उन्होंने, क्या किया, इनिशिएट किया herbarium was initiated by Italian taxonomist Luca Ghini. Okay, so first coin किसने किया, पिटोन डी टर्नफोर्ट, एंड कौन से बुक में, एलिमेंट्स, उनके एलिमेंट्स बुक में। और ये जो आर्ट थी वो किसने इनिशिएट की, वो की लुका घिनी ने। So herbaria are the effective tool in taxonomic study. So herbaria क्या है, तो इफेक्टिव टूल है। टूल मतलब एक ऐसा, यहाँ पर आप उसको टूल बोल सकते हो कि जो हमें क्या करेगा, हेल्प करेगा, किसके लिए, स्टडीज के लिए। डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स को हम स्टडी कर पाएंगे because of herbaria. So herbarium में क्या होता है, क्यों हम स्टडी कर पाते हैं, तो a herbaria is essential dried plant specimen. So specimen क्या मतलब, ये प्लांट का एक पार्ट होता है, लेकिन कैसे होता है, ड्राइड प्लांट मीन जिससे क्या होता है, वाटर रिमूव किया जाता है, जिससे वो क्या होगा, डिकम्पोज नहीं होगा, तो वो होगा dried plant specimen and that is preserve. वो क्या किया जाता है, उसको प्रिजर्व किया जाता है। Okay, and treated and mounted, उसको ट्रीट किया जाता है, माउंट किया जाता है ऑन स्टैंडर्ड साइज, मीन उसको काटा जाता है, एक स्टैंडर्ड साइज उसकी बनाई जाती है in order to preserve it. ऐसी साइज जो उसको हम क्या कर सकते हैं, प्रिजर्व कर सकते हैं इजीली, हम उसको क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। डिफरेंट मीन्स यहाँ पर बहुत टाइम तक उसको हम यहाँ पर अच्छा तरीके से रख सकते हैं, जिससे क्या होगा कि हम उसको स्टडी कर पाएंगे। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हो, ये हर्बेरिया। सो इसमें क्या किया गया है, इस जो प्लांट का स्पेसिमन है कैसा है, ड्राइड है, मीन्स इससे वाटर निकाला गया है और इसको क्या किया गया है यहाँ पर, यहाँ पर उसको प्रिजर्व किया गया है, जिससे हम क्या करेंगे, इसकी स्टडी कर पाएंगे। ओके, देन यहाँ पर क्या लिखा जाता है फिर डेट, उसके बाद प्लेस ऑफ कलेक्शन, मीन्स वो कहाँ से कलेक्ट किया है, उसके बाद ये डेट मीन्स कब कलेक्ट किया है, along with the detailed classification of highlighting with the ecological peculiarities. So ecology के साथ इसकी क्या सिमिलरिटीज है। ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जो कॉर्नर में ये जो यहाँ पर दिख रहा है आपको, इसमें इसका नेम है, उसकी डेट है, मीन्स वो आप उसको कहाँ से कलेक्ट किया है वो है। उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द प्लांट और recorded on the some sheet. इसके बाद ये इस प्लांट की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, मीन्स क्या कैरेक्टर है, अच्छे कैरेक्टर कौन से दिखाता है, तो वो भी इसमें लिखा है।
तो लोकल नेम से इसका बॉटनिकल नेम है, name of the collector may be added. So जिसने इसको कलेक्ट किया है उसका भी नाम हम लिख सकते हो। And this information is given below at the right corner. So right में कॉर्नर के, सो ये हो गया राइट और इसके ये कॉर्नर पे, डाउन कॉर्नर पे हम उसको इंफॉर्मेशन लिखेंगे सीट पर and is called as label. So means उसको क्या बोलेंगे हम, लेबल बोलेंगे। सो हर्बेरिया जो है आप सिंपल में ध्यान रखो, ये क्या है, ड्राइड प्लांट स्पेसिमन है जिसको प्रिजर्व किया जाता है बिकॉज ऑफ टैक्सोनॉमिक स्टडीज़ के लिए। टैक्सोनॉमी को स्टडी करने के लिए हम क्या करते हैं, जो प्लांट के पार्ट होते हैं स्पेसिमन हम उसको बोलते हैं स्पेशली, सो उसको जो क्या करते हैं स्टोर करते हैं। ओके, तो उसके कॉर्नर में उसको डेट लिखते लिखते हैं, उसके बाद वो कब मीन्स वहाँ पर किसने कलेक्ट किए, कब कलेक्ट किए, उसके बाद उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उसके लोकल नेम्स क्या है, वो यहाँ पर हम लिखते हैं in order to study the plants. Okay, so plants की स्टडी करने के लिए हमें जो है वो आसानी जाती है बिकॉज ऑफ हर्बेरियम। सो ये हो गया हर्बेरियम। उसके बाद होता है बॉटनिकल गार्डन्स। सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है botanical gardens. So botanical gardens are the place, ये कैसी एक जगह है where plants of different varieties are collected. So यहाँ पर आप एक वर्ड ध्यान में रखो, वो है डिफरेंट वैरायटीज। सो इसमें क्या किया जाएगा, प्लांट को कलेक्ट किया जाएगा, लेकिन कैसे, डिफरेंट वैरायटीज मीन्स यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट्स हो गए। Okay, collected from the different part of world. So ये भी वर्ड जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो है different parts of world. Means world का एक ही पार्ट का वहाँ पर प्लांट्स नहीं होगा, तो डिफरेंट पार्ट्स के प्लांट हो गए और उसको कलेक्ट किया जाएगा एक प्लेस पे और उसे हम बोलेंगे botanical garden. Okay, and are grow in the scientific and the systematic in vivo manner. So ये कैसे होगा, साइंटिफिक इसलिए उसको ग्रो किया जाएगा। इन वीवो मीन्स एक स्पेसिफिक एरिया होगा और उसके अंदर उसको क्या किया जाएगा, ग्रो किया जाएगा, इसलिए हम उसको बोलेंगे in vivo manner. Okay, in vivo manner means specific area के अंदर। प्लांट्स आर लेबल, सो उसको लेबल किया जाएगा कि ये प्लांट्स कौन सा है, उसके बाद इसकी ईयर कितने हो गए इसको। And the label board show scientific as well as common name. So इसमें साइंटिफिक नेम भी होगा और कॉमन नेम भी होगा। सो कॉमन नेम जो है वो यहाँ पर एरिया के यहाँ से अकॉर्डिंग हम उसको रखते हैं, मीन्स वो एरिया में उसको कौन से नाम से जाना जाता है वो होगा उसका local name. Okay, common name. लेकिन साइंटिफिक नेम जो है वो ऑल वर्ल्ड जो यूज़ किया जाता है, इसलिए हम वहाँ पर साइंटिफिक नेम भी लिखेंगे, बिकॉज जब बाहर से कोई लोग आएंगे तो उस प्लांट को देखने के लिए तो उसका नाम उसको इजीली उसको समझ में आना चाहिए, इसलिए हम वहाँ पर साइंटिफिक नेम भी लिखेंगे। सो ये हो गया बॉटनिकल गार्डन। सो सिंपली बॉटनिकल गार्डन्स क्या होता है, so different types of plants varieties and different parts of world. So ऐसे प्लांट्स जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ वैरायटीज के होते हैं, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड के होते हैं, उसको एक जगह पर कलेक्ट किया जाता है एंड उसको scientific and systematic in vivo manner के अंदर उसको ग्रो किया जाता है, उसे हम बोलेंगे बॉटनिकल गार्डन्स। सो इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर कोलकाता 255 years old banyan tree. So यहाँ पर एक बनियान ट्री वो कितने ओल्ड ईयर्स का है, मीन्स 255। आप देख सकते हो 255 ईयर्स का ये जो है ग्रेट बनियान ट्री, यहाँ पर उसका बोर्ड पर नाम है। सो ये जो बनियान का ट्री है वो यहाँ पर इतना ओल्ड है। सो ये जो है इसकी यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स है कि बनियान ट्री जो है वो 255 ईयर्स का है। So because of botanical gardens हम क्या कर सकते हैं, इस प्लांट की स्टडी कर सकते हैं। ओके, सो ये है बॉटनिकल गार्डन्स। देन नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है म्यूजियम। ओके, सो म्यूजियम किसे बोलेंगे? So museum are the place where the collection of the preserve plant and animal specimen. So इसमें प्लांट के भी और एनिमल के भी, प्लांट के भी और एनिमल के भी, यहाँ पर आप एक और ध्यान में रखो, प्लांट एंड एनिमल स्पेसिमन को क्या किया जाता है, यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है, आर केप्ट, सो उसको रखा जाता है। Plant and animal specimen may be preserve in formalin. So जो फॉर्मेलिन है उसमें वो फॉर्मेलिन उसमें डाला जाता है और उसके अंदर जो ऑर्गेनिज्म वो छोड़ दिया जाता है, ओके, सिंक किया जाता है। तो उससे क्या होगा, वो ऑर्गेनिज्म जो है वो उसके जो टिश्यू है वो डिकम्पोज नहीं होगी, उससे ज़्यादा देर तक वो टिकेंगे। ओके, इसलिए हम उसको बोलते हैं फॉर्मेलिन। सो फॉर्मेलिन के अंदर उस ऑर्गेनिज्म को हम रखते हैं। And ten to forty percent formaldehyde. So formalin plus ten to forty percent यहाँ पर परसेंट में क्या होगा, फॉर्मेल्डिहाइड होगा, in order to keep this plant और दिस एनिमल स्पेसिमन हेल्दी और कीप फ्रेश। ओके, सो उस प्लांट स्पेसिमन को हम फ्रेश रखते हैं बिकॉज ऑफ यहाँ पर फॉर्मेलिन हम उसमें डालते हैं और टेन टू फोर्टी परसेंट फॉर्मेल्डिहाइड भी डालते हैं इन ट्रांसपेरेंट जार। सो जार कैसा होता है, ट्रांसपेरेंट। सो ट्रांसपेरेंट क्यों होता है, तो हमको वो ऑर्गेनिज्म जो दिखना चाहिए। ओके, सो हम उसको खोल के नहीं देख सकते, सो इसलिए हम उसको बाहर से देखेंगे तो हमें वो दिखेगा बिकॉज ऑफ ट्रांसपेरेंट जार होगा। Okay, then next jar are label. So jar कैसे होते हैं, लेबल होते हैं, बिकॉज उसके अंदर कौन सा ऑर्गेनिज्म है हमको उसका नाम भी जो है वो याद रखना चाहिए, हमें वो पता चलना चाहिए कि इसके अंदर कौन सा ऑर्गेनिज्म है, इसलिए हम उसको क्या करते हैं, लेबल, उसको नेम देते हैं। Larger animal like birds and the mammals are usually stuff and preserve. So जो लार्जर एनिमल होते हैं जो जार के अंदर बैठते नहीं, ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या करते हैं, स्टफ करते हैं एंड प्रिजर्व। स्टफ मतलब उसके अंदर का जो यहाँ पर हम स्ट्रक्चर है, मीन्स वहाँ पर उसकी एक लेयर होगी ऊपर की एंड अंदर का जो मटेरियल है वो हम बाहर निकाल देंगे और उसके बाद वहाँ पर कॉटन जो है वो फील करेंगे। तो उससे क्या होगा, वो ऑर्गेनिज्म प्रिजर्व होगा। So this science is known as taxidermy. So जो यहाँ पर क्या होता है, जो लार्जर एनिमल है बर्ड्स एंड मैमल्स, उसको प्रिजर्व किया जाता है, ओके, स्टफ किया जाता है और उसी साइंस को हम बोलेंगे टैक्सीडर्मी। सो ये आपको ध्यान में रखना होगा। Then specimen is dried from are kept in the museum. So कैसा होता है, ड्राइड फॉर्म मीन्स यहाँ पर सूखा हुआ, मीन्स उसमें वाटर नहीं होता, इसलिए वो डिकम्पोज नहीं होते, ज़्यादा देर तक वो यहाँ पर अच्छे रहते हैं। So dried form are also kept in the museum. So dried जो फॉर्म होता है वो भी केप्ट किया जाता है और कुछ जो होता है मीन्स यहाँ पर अनड्राइड, ओके, सो वो कैसा होगा, वो फॉर्मेलिन के अंदर छोड़ दिया जाएगा और जो यहाँ पर ड्राइड है वो बाहर हम उसको ओपन भी रख सकते हैं, आर केप्ट इन म्यूजियम के अंदर हम उसको रखेंगे। Then we can even, uh, even find the systematic collections of the shells, सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ शेल्स, जो शेल्स होती है, जो पायला होती है, उसे हम बोलते हैं एप्पल स्नेल। सो स्नेल के ऊपर जो शेल होती है उसके भी हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ कलेक्शन वहाँ पर मिलेंगे। स्केलेटन्स ऑफ एनिमल, एनिमल के skeleton, bones, different types of bones हमको दिखने को मिलेंगे। इंसेक्ट बॉक्सेस इन म्यूजियम्स, यहाँ पर इंसेक्ट के बॉक्सेस भी होते हैं जिसमें इंसेक्ट को क्या किया जाता है, प्रिजर्व किया जाता है। Thus the biological museum in educational institute are the reference hubs of biodiversity studies. So biodiversity means यहाँ पर अर्थ पे क्या है, बायोडाइवर्सिटी है। बायोडाइवर्सिटी मतलब क्या है, तो different types of animals and plants है। सो उसको स्टडी करना जो है बहुत डिफरेंट है, बिकॉज सब जो एनिमल है वो हमको दिखने को ही मिलेंगे ऐसा नहीं होता है। सो इसलिए हम क्या करते हैं, उसको स्टोर करके रखते हैं in order to study all their characters और देयर मॉर्फोलॉजी। सो एक्सटर्नली वो कैसे दिखते हैं, उसके कैरेक्टर्स कितने हैं, सो उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उनकी बोन की अरेंजमेंट कैसी है। सो ये स्टडी करने के लिए हम क्या करते हैं, म्यूजियम बनाते हैं। सो इससे क्या होता है कि हमें वो एनिमल जो है वो वहाँ पर जंगल में जाने की ज़रूरत नहीं है, म्यूजियम में हम जाएंगे तो all type of different types of animals हमें वहाँ पर मिलेंगे और हमें स्टडी, हमें पढ़ाई करने में जो है वो आसानी चाहिए जानी चाहिए। सो इसलिए हम ये म्यूजियम बनाते हैं। सो ये हो गया म्यूजियम के बारे में। सो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर एनिमल्स है, यहाँ पर कुछ, यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे एनिमल्स है और यहाँ पर बर्ड्स भी है, यहाँ पर ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हो ये बड़ा वाला ऑर्गेनिज्म भी है। सो इस तरह से सभी जो ऑर्गेनिज्म होते हैं छोटे बड़े, सो यहाँ पर होते हैं बिकॉज हम उसकी स्टडी कर पाए। सो ये हो गया म्यूजियम के बारे में। देन नेक्स्ट होता है zoological park. So zoo means animal and park means जिस स्पेसिफिक एरिया के अंदर एनिमल्स रहते हैं उसे हम बोलेंगे zoological park. So zoological park generally known as zoo. So उसे हम जू भी बोलते हैं, मीन्स यहाँ पर ऑर्गेनिज्म रहते हैं। Then it is is a place of interest of common man. So ये कैसा है, place of interest means common man का जो इस इधर इंटरेस्ट है, because different types of animal हमको दिखते हैं, वो भी लाइव दिखते हैं। तो इसलिए ये क्या है, इंटरेस्टिंग जगह है। In zoo wild animals are kept in the capacity, they are protected and the cares is taken provide condition similar to their natural habitat. Means जैसी नेचुरल हैबिटेट में उनकी कंडीशन होगी वैसे ही यहाँ पर भी उसको क्या किया जाएगा, रखा जाएगा, उसकी केयर करनी करनी से यहाँ पर की जाएगी। फॉर एग्जाम्पल उसे हम बोलेंगे एक्स सिटू। सो यहाँ पर कंजर्वेशन के दो टाइप होते हैं, एक होता है एक्स सिटू और दूसरा होता है in situ. So ex situ मतलब उसके नेचुरल एरिया के बाहर हम उसको लाते हैं और वही उस पर वही उसी जगह पर हम उसे नेचुरली उसको नेचुरल इन्वायरमेंट जो है वो क्रिएट करते हैं, उसे हम बोलेंगे ex situ. And in situ मतलब उसके ही एरिया में वो लिव करता है। ओके, सो यहाँ पर एक्स सिटू हो गया बिकॉज हम उनको लाएंगे और स्पेसिफिक एरिया के अंदर उसको रखेंगे, उसको नेचुरल जो यहाँ पर एनवायरनमेंट है वो क्रिएट करेंगे। Okay, so in zoo a naturalist can study food habit and behaviours of animal. So जो नेचुरलिस्ट है, नेचर की पढ़ाई करने वाला नेचुरलिस्ट कैन स्टडी, वो स्टडी कर सकता है किसकी, फूड हैबिट्स की and behaviour of animals. So कौन सा एनिमल फूड कौन सा ईट करते हैं, उसके बाद उसका बिहेवियर कैसा है वो स्टडी कर सकते हैं because of zoological park. So zoo में क्या होगा, स्पेसिफिक एनिमल स्पेसिफिक जगह पे रहेंगे, हम उसको इजीली हम उसको देख पाएंगे, उसकी स्टडी कर पाएंगे। देन होता है फ्लोरा। फ्लोरा मैनुअल्स, यहाँ पर monographs and the catalogue are some other tools of maintaining the biodiversity record. So यहाँ पर फ्लोरा होगा, देन मैनुअल्स होगा और मोनोग्राफ्स, जिसमें क्या होगा कि सभी जो ऑर्गेनिज्म है उसकी यहाँ पर रिकॉर्ड रखा दिया जाएगा कि हमारे यहाँ पर जूलॉजिकल पार्क में कितने एनिमल है, कौन से एनिमल है, कौन से वैरायटीज़ के एनिमल्स है और वो कहाँ पर है। सो यहाँ पर वो क्या है, उसको मेंटेन किया जाएगा। So flora is a plant life occurring in a particular area on the on a on time. So flora क्या है, is a plant life occurring. So ये प्लांट लाइफ ऑकरिंग है, मीन्स अगर ये एक्वेटिक में है सो उसका फ्लोरा कौन सा होगा, एक्वेटिक, मीन्स वो वाटर के अंदर रहेगा, occurring in the particular area on time. Okay, and the monographic describe any one selected biological group where an animal provides the information. So monograph describes any, so monograph जो होगा, सो मोनोग्राफ्स कैसे बोलेंगे, सो ऐसा जो यहाँ पर इंसान होगा जिसको वहाँ पर सब यहाँ पर स्टडी होगी उस ऑर्गेनिज्म की, उस प्लांट्स के बारे में स्टडी होगी कि इधर कितने ऑर्गेनिज्म है, कितने प्लांट्स है, कितने टाइप्स ऑफ वैरायटीज है। ओके, सो वो हमको सभी इंफॉर्मेशन देगा। And key about the identification of species found in the particular area, वो वहाँ पर की यूज़ की जाएंगी किसके लिए, identification of species found in the particular area. Particular area के अंदर कौन सी स्पेसीज फाउंड होती है वहाँ पर की होगी, उसके वो क्या करेगा, उसको हम बताएगा कि ये ऑर्गेनिज्म यहाँ पर रहेगा, सो हम उसको वहाँ पर देखने के लिए जाएंगे। तो ये जूलॉजिकल पार्क। सो यहाँ पर सिंपली हम क्या करते हैं, ऑर्गेनिज्म की स्टडी करते हैं। नेचुरलिस्ट क्या करता है, स्टडी ऑफ फूड हैबिट्स, उसकी फूड हैबिट्स कैसा है, उसके बिहेवियर ऑफ एनिमल कैसा है, वो हम देखते हैं। सो जो नेचुरलिस्ट है मीन्स नेचर की स्टडी करने वाला, और हम क्या करते हैं वहाँ पर इंटरेस्टिंग जगह है हमारे लिए, हमें अच्छा लगता है उस जगह हम जाते हैं तो। सो ये है जूलॉजिकल पार्क्स के बारे में। देन नेक्स्ट होता है biodiversity parks. Okay, biodiversity park. So first हमने देख लिया जूलॉजिकल पार्क, अब देखते हैं biodiversity park. So it is ecological assemblage of the species. So ecological means environment के अंदर, असेंबलेज मीन्स बहुत सारे स्पेसीज एक जगह पर आ गए हैं, and that form the self sustaining community. So self sustaining means खुद को एक दूसरे को मदद करने वाली ऐसी कम्युनिटी जो है वो फॉर्म होती है on degrade barren landscape. So barren landscape किसे बोलेंगे? सो ऐसे जगह वहां पर क्या होते हैं, प्लांट्स जो होते हैं बहुत कम होते हैं। Okay, so example late Uttamrao Patil biodiversity Latte. Okay, so Late Uttamrao Patil biodiversity park Gureghar. Second है Mahabaleshwar. This park is this park is a best model of conservation of natural heritage. So natural heritage means nature में वो हेरिट होगी, मीन्स एक यहाँ पर जनरेशन आगे बढ़ेंगे, ऐसे जो स्पेसेस है उसको कंजर्व किया जाएगा in urban landscape. Means city जो सिटी का एरिया है उसमें भी यहाँ पर उसको क्या किया जाएगा, कंजर्व किया जाएगा। तो उसे हम बोलेंगे बायोडाइवर्सिटी पार्क। सो होप करता हूँ कि आपको जो है बायोडाइवर्सिटी पार्क्स जो है समझ में आ गया होगा।
सो हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है की इस चैप्टर का, फर्स्ट लिविंग वर्ल्ड का, इलेवेंथ क्लास का। Okay, so key is a taxonomical aid, taxonomical aid, aid means help करती है, टॉक्सोनॉमिकल, सो टैक्सोनॉमी में स्टडी करने में, use for the classification of plants and animals. So classification of plants and animals को क्लासीफाई करने के लिए ये यूज होता है। And the keys are based on the contrasting characters. So key जो है किसके बेस पर रहेंगी, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स के बेस पे। सो की क्या है, तो classification of plants and animals है। एनिमल एंड प्लांट्स को क्या किया जाता है, क्लासीफाई किया जाता है। And the keys are based on the contrasting character, contrasting जो कैरेक्टर है उस पर ये बेस रहेंगे। Then one of the contrasting characters get accepted and other rejected. So कुछ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर क्या होते हैं, रिजेक्ट किए जाते हैं, और कुछ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को क्या किया जाता है, एक्सेप्ट किया जाता है। ये बात आप समझ लो। And the statement key is called as a lead. So इसको क्या बोलेंगे अपन, लीड बोलेंगे। सो यहाँ पर लीड मतलब जो यहाँ पर आप डोमिनेंस जो है वो सिंपली ध्यान में रखो, डोमिनेंट। ओके, सो डोमिनेंट होगा। सो की क्या है, statement key is lead means dominant. तो उसमें क्या आ गया, classification of plants and animal, animal and plants को क्लासीफाई किया जाता है, मतलब वो डोमिनेंट है की। Okay, so normally keys are the analytic in nature. So कैसे होते हैं, एनालिटिकल। सो डिस्क्राइब करने वाली मतलब analytical in nature. So keys क्या होंगी, एनालिटिकल मीन्स डिस्क्राइब करेंगी। किसको डिस्क्राइब करेंगी, different types of plants and animals को। सो कौन से एनिमल है, सो कौन से प्लांट्स है, उसको डिस्क्राइब करेंगे, बिकॉज इसका काम क्या है, classification of plants and animals. So ये वर्ड आप ध्यान में रखो। Then let's us study about the classification of living organism is next chapter. अब देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो हमें नेक्स्ट चैप्टर में जो है, मीन्स चैप्टर नंबर सेकंड जो उसमें है, मीन्स यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है वो यहाँ पर खत्म हुआ। सो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट चैप्टर है क्लास 11 का, ये यहाँ पर खत्म होता है। सो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और उसी के साथ साथ ये वीडियो जो है वो आपके दोस्तों के साथ, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। सो 11 का जो है मैं आपको लाइन टू लाइन पढ़ाऊंगा, चैप्टर आपके हर लिए, हर जो चैप्टर है मीन्स यहाँ पर पूरे के पूरे 11 के चैप्टर जो है वो लिए जाएंगे, और सिंपल मैं आपको मैं बेसिक यहाँ पर अंडरस्टैंड उसको आपको करवाऊंगा कि ये कॉन्सेप्ट कैसा होता है। सो बने रहिए BiostudywithNikhil यूट्यूब चैनल के साथ। Thanks for watching BiostudywithNikhil YouTube channel.